BABA KA AASHIRWAD(SPM) channel पर आपका स्वागत है। आपके दीपक में बहुत सुंदर सुंदर आकृतियाँ बन रही हैं और आपको कुछ अनुभव होते हैं, जैसे स्मेल आना। बहुत सारे व्यक्तियों को जब दीपक में आकृतियाँ बनती हैं, शरीर में कुछ अनुभव शुरू हो जाते हैं, उन्हें कुछ खुशबू और बदबू दोनों आनी शुरू हो जाती हैं। उन्हें ये चीज़ें थोड़ी तेज़ आनी शुरू हो जाती हैं। जो नॉर्मल व्यक्ति है उसको वो चीज़ें कम आती हैं और जिनके दीपक में आकृतियाँ बन रही हैं, शरीर जागृत हो रहा है, भक्ति जागृत हो रही है, तो उनकी जो नाक की पावर है वो बहुत बढ़ जाती है। उन्हें हर चीज़ में अलग-अलग खुशबू और बदबू आनी शुरू हो जाती है। कईयों को तो वो चीज़ें बिल्कुल भी नहीं आती हैं। और आप देखो साक्षात दर्शन हो रहे हैं। तो ऐसा क्यों होता है, इस वीडियो में हम ज़रूर बताएंगे। आपकी दीपक की आकृतियाँ बन रही हैं और अगर आपको भी ऐसा अनुभव होता है कि आपको, अ, बहुत सारी चीज़ों की खुशबू बहुत आती है, जैसे आप पूजा पाठ शुरू करते हैं उस टाइम आपको अलग-अलग खुशबू आना, इलायची की, लौंग की, हलवे की, लड्डू की, और अगर आप किसी से मिलते हैं उसमें से आपको बदबू आती है। कई व्यक्तियों में से आपको बहुत अजीब बदबू आती है। कईयों में से आपको लगता है जैसे ये व्यक्ति बहुत दुष्ट है और ये राक्षस प्रवृत्ति का है। कईयों में लगता है कि जैसे शमशान के देवी देवताओं की पूजा करता है, अघोरी है या ऐसे कार्य करता है जिसकी वजह से आप इसके पास भी नहीं बैठ पा रहे हो। कई व्यक्तियों में जिनमें तंत्र हुआ है, प्रेत बाधा से वो ग्रसित है, उनमें से भी आपको अजीब सी स्मेल आएगी। और कईयों को तो लगता है कि जैसे किसी घर में चले गए हैं और उस घर में नेगेटिविटी है, तो आपको लगेगा जैसे उल्टी आ रही है, चक्कर आ रहे हैं, बहुत बुरी स्मेल आ रही है। आपको घबराहट महसूस हो सकती है, बेचैनी महसूस हो, हो सकती है, क्योंकि आपकी, अ, घर में ना जो आपकी ऑरा है वो बहुत अच्छी बन रही है। आपकी जो सारी के सारे जो इंद्रियाएं हैं वो जागृत हो रही हैं। आपके कानों की, आँखों की, नाक की, मुख की सारी शक्तियां जागृत हो रही हैं। पर कई बार क्या होता है कि जो ये स्मेल वाली, अ, चीज़ें हैं ये हमें बहुत ज़्यादा दुविधा में डाल देती हैं। बहुत सारे व्यक्ति ये कहते हैं जी जब से हम पूजा पाठ ज़्यादा कर रहे हैं हमें बेचैनी बहुत हो जाती है। हम किसी के घर जाते हैं, हम किसी के घर बैठ नहीं पाते, हमारा मन नहीं लगता, हमें बेचैनी रहती है कि यहाँ से उठ के चलो, हमारे अंदर की बेचैनी ख़त्म नहीं होती है। कई बार हमें किसी के व्यक्ति में से ऐसी स्मेल आती है कि जैसे, अ, उस व्यक्ति को हम पीट दें और उस व्यक्ति के अंदर हमें बुरी शक्ति का आभास होता है और हमारे शरीर में भी गुस्सा बन जाता है। ये क्यों है? क्योंकि आपके अंदर पॉजिटिविटी है, सामने वाले के सामने वाले के अंदर नेगेटिविटी है। उस नेगेटिविटी को आपकी पॉजिटिव शक्ति महसूस कर लेती है और इसलिए आपको एकदम तीव्र गुस्सा आता है और आप एकदम आश्चर्यचकित हो जाते हो। बहुत सारे व्यक्ति कहते हैं दीपक पर आकृतियाँ बनती हैं, बहुत बड़ी बड़ी आकृतियाँ बन रही हैं, बहुत चीज़ें ऐसी हैं जीवन में अनुभव शुरू हो गए हैं, अजीब अजीब सा महसूस होता है। पर जो ये एकदम हमें अलग सा महसूस होना हमें अजीब सा भी लगता है। हम और व्यक्ति से भी पूछते हैं कि क्या आपको स्मेल आ रही है, क्या आपको अजीब सा महसूस हो रहा है, क्या आपको ये लगता है कि ये चीज़ ऐसी है, कहीं मना कर देते हैं और हमें बहुत तीव्र आती है तो हमें बड़ी बेचैनी होती है। तो क्या ये समस्या है? नहीं, ये समस्या नहीं है, ये बिल्कुल भी समस्या नहीं है। ये आपकी इंद्रियाँ जागृत हो गई हैं और जागृत चीज़ें ज़रूर कुछ ना कुछ बताती हैं कि यहाँ पर ये चीज़ है, आपको यहाँ नहीं बैठना चाहिए। आपको चीज़ों में से भी अजीब अजीब महक आती है कि आपको ये चीज़ नहीं खानी चाहिए। कई बार आप किसी प्रेत बाधा से ग्रसित व्यक्ति से मिलते हैं तो आपको महसूस होता है कि इस व्यक्ति से हमें दूर रहना चाहिए, इस व्यक्ति से पास हमें नहीं बैठना चाहिए। इसका कारण यही है क्योंकि उसकी नेगेटिविटी आपकी तरफ बढ़ती है तो पॉजिटिविटी आपको संकेत बता देती है कि इस व्यक्ति से दूर रहना चाहिए। क्योंकि जब नेगेटिव और पॉजिटिव दो चीज़ आपस में आते हैं तो लड़ाई होती ही, ही होती है, इसलिए हमें बचना चाहिए। अगर ऐसे किसी व्यक्ति से हमें, अगर आपको अपने गुरु द्वारा कोई सुरक्षा मंत्र नहीं दिया गया है या आपका कोई गुरु नहीं है तो आपको इन चीज़ों से बचना चाहिए। अगर आपको किसी व्यक्ति में से स्मेल आ रही है, स्मेल भी अलग तरीके की आएगी, किसी में से जलने की स्मेल, किसी में बहुत गंदी स्मेल, किसी में से आपको लगेगा कि इस व्यक्ति के पास में एक सेकंड नहीं बैठ सकते हैं। उन व्यक्तियों को ये बताने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उससे बहुत सारे लोग आपको घमंडी, बुरा भला कह सकते हैं। बस आप समझ जाओ जिस व्यक्ति में से बदबू आ रही है वो प्रेत बाधा से ग्रसित है। अगर वो व्यक्ति में प्रेत बाधा नहीं है तो इसका मतलब वो ऐसे देवताओं की पूजा करता है जो शमशान के देवता हैं, इसलिए उनमें से शमशान की महक आ रही है। अगर आपको किसी व्यक्ति में से बहुत ज़्यादा जलने जैसी या ऐसे आती है कि भाई आपको लगता है कि मुझे उल्टी आ रही है, इसका मतलब उस पर तंत्र हुआ है और उसकी ओरा को बांध दिया गया है। और अगर किसी व्यक्ति को देखकर आपको दया बहुत आ रही है, आपको लगता है कि ये व्यक्ति बहुत कमज़ोर दिख रहा है, बीमार दिख रहा है और आपको दया भाव आ रहा है, तो इसका मतलब उस पर तंत्र हुआ है और उसकी ओरा को बांधकर उसको निष्कर्ष कर दिया है, या ये कह सकते हैं उसकी ज्योति इतनी कमज़ोर हो जाती है कि वो अपने आप को प्राण रहित महसूस करता है। उसको लगता है कि मेरे जीवन में कुछ भी उजाला नहीं है। और ये चीज़ें आपने देखा होगा कि बहुत सारे व्यक्ति कहते हैं हमारा दिल करता है सुसाइड करने को, सुसाइड करने को, क्योंकि उनके आसपास नेगेटिव एनर्जी होती है। अगर आप किसी के घर में जाते हो, आपको लगता है बहुत ज़्यादा सीलन की बदबू आ रही है और उनके घर में इतनी सीलन नहीं है, तो इतनी ज़्यादा सीलन नहीं है जितनी सीलन की बदबू आ रही है या किसी चीज़ की ज़्यादा आ रही है, इसका मतलब उस उस घर में ऐसा ही कुछ क्रिया की गई है ताकि वो घर कभी भी अग्नि तत्व को प्रदान नहीं कर सके, उस घर में कभी भी अग्निदेव की शक्तियाँ आगे ना बढ़ सके, जिसकी वजह से वो घर बिल्कुल प्राण रहित हो जाता है। तो ऐसे घर में आप जाते हैं तो उनसे बचें, दूर रहने में ही फ़ायदा है। ऐसे व्यक्तियों को बताने की भी आवश्यकता ज़्यादा नहीं है, क्योंकि समाज में लोग बहुत बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं कि हमें तो स्मेल नहीं आ रही है, आपको कहाँ से आ रही है, आपको ये क्यों आ रहा है। अगर किसी के घर में प्रेत बाधा है तो अगर आप उसके घर का जो थोड़ा सा अनाज है वो मुंह में लेकर देखें, सूंघ कर देखें, आपको उसमें से बदबू आएगी। उस घर के कोई भी खाने पीने, खासकर दूध में से आपको स्मेल आएगी। अगर आप उसके घर के कोई ऐसी मीठी चीज़ खाएंगे तो आपको मीठा कम महसूस होगा। ये चीज़ें आपके जानने योग्य हैं, समझने की हैं। जय माता दी।